हेलो दोस्तों दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग हल करने वाले हैं Class 9th के मैथ का जो चैप्टर है सेवन त्रिभुज, ठीक है, उसी का जो प्रश्नावली आपका सेवन पॉइंट थ्री, ठीक है। देखिए ये वाला आपका जो प्रश्नावली ये इंपॉर्टेंट तो है, लेकिन उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये चीज़ जिसको ज़्यादातर स्टूडेंट छोड़ देते हैं। ये वाला आपका उदाहरण, ठीक है, उदाहरण नंबर आठ है। उसके बाद इसमें देखिए दो ही उदाहरण दिया हुआ है और उसके बाद से उदाहरण नंबर सात, ठीक है। इस टाइप का जो क्वेश्चन है ये अक्सर एग्जाम में आ जाता है, ठीक है। तो इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं इस उदाहरण का एकदम से आसान तरीका क्या है, ठीक है। इस तरीके का अगर कोई भी प्रश्न आ जाता है तो आप उस चीज़ को ईजिली कैसे हल कर पाएंगे वो चीज़ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर हमारा है क्वेश्चन नंबर सेवन, ठीक है, उदाहरण सेवन। तो इसमें कह रहा है कि ए बी एक रेखा खंड है, ठीक है, ये वाला ए बी है, कोई रेखा खंड है। कह रहा है कि तथा बिंदु P और Q इस रेखाखंड ए बी के विपरीत ओर इस प्रकार स्थित हैं कि इनमें से प्रत्येक A और B से समदूरस्थ है, ठीक है। जैसे कि यहाँ से ये वाला रेखा है, समदूरस्थ का मतलब समान दूरी पर, इस रेखा से ये जो रेखा है, रेखाखंड है, इस रेखाखंड से ये वाला जो रेखा है ये P तक जाता है, ठीक है, और B जो ये रेखा है ये भी आपका P तक जाता है। तो कहता है कि ये और ये दोनों समान दूरी पर है, उसी तरीके से इधर भी ये और ये दोनों समान दूरी पर है, ठीक है। तो इसी को कहते हैं समदूरस्थ, ये और ये समान दूरी पर है तो इसी को कहेंगे समदूरस्थ, ठीक है। यहाँ पर हमारा क्या कह रहा है कि दर्शाइए कि रेखा पी क्यू, ठीक है, ये वाला जो पी क्यू है ए बी का लंब समद्विभाजक है, ठीक है, हमें ये चीज़ बताना है। अब देखिए लंब और समद्विभाजक का मतलब ये क्या होता है, तो देखिए समद्विभाजक का मतलब होता है जब कोई रेखा किसी अन्य रेखा को समान भागों में काटता है, ठीक है। जैसे कि ये वाला ए बी है, ठीक है, ये एक रेखा है, तो हमें बताना है कि ये जो ए बी रेखाखंड है, ठीक है, इस रेखाखंड को ये जो पी क्यू है ये एकदम से बराबर भागों में काट रहा है या फिर नहीं काट रहा है। मतलब कि यहाँ से यहाँ तक और यहाँ से यहाँ तक की जो भुजाएं हैं ये दोनों आपस में एकदम से बराबर हैं कि नहीं है, ठीक है। तब अगर बराबर होगा तब हम कहेंगे कि ये समद्विभाजक है। अब लंब समद्विभाजक का क्या मतलब होता है, इसमें कहता है लंब समद्विभाजक मतलब होता है कि जब ये वाला जो रेखा खींचा गया है, अगर लंब समद्विभाजक होगा तो इसके इधर भी आपका नब्बे डिग्री का कोण बनेगा और इधर भी आपका नब्बे डिग्री का कोण बनेगा, ठीक है। ये दो चीज़ हमें बताना है, ये दोनों आपस में बराबर है कि नहीं है और यहाँ पर नब्बे डिग्री का कोण बन रहा है या फिर नहीं बन रहा है, ठीक है। बन रहा होगा तब हम कहेंगे कि लंब समद्विभाजक है। कैसे होगा, आइए इसको अब हम लोग हल करते हैं। तो देखिए सबसे पहले इसमें क्या क्या चीज़ है, तो इसका मतलब होता है ये इस तरीके का अगर कहीं पर खींचा हुआ समझिए कि ये रेखा इसके बराबर है, ठीक है। तो देखिए इसको लिखेंगे कि दिया है, दिया है, क्या दिया है कि ए पी पी बी के बराबर है, ए पी बराबर पी बी है, ठीक है, तथा इधर आपका ये भी दो काटा हुआ है, ठीक है, यहाँ भी दो है, यहाँ भी दो बार काटा हुआ है, तो ए क्यू बी क्यू के बराबर है, ये वाला इसके बराबर है, तथा ए क्यू बराबर है बी क्यू के, ठीक है। और उसके बाद से और कुछ नहीं समझ में आया, ठीक है, कोई बात नहीं है, यहाँ पर है कहानी ख़त्म, दिया है वाला काम ख़त्म। अब इसके बाद से ज्ञात करना है, तो ज्ञात करना है तो हमें क्या बताना है कि क्या ये जो ए सी है, भुजा है, क्या ये बी सी के बराबर है या फिर सी बी के बराबर है। ये चीज़ बताना है कि ए सी बराबर बी सी है, ठीक है, तथा हमें बताना है कि क्या ये 90 डिग्री का एंगल बन रहा है कि नहीं बन रहा है, मतलब कि कोण ए सी बी, ए सी पी, कोण ए सी पी बराबर है बी सी पी के, कोण बी सी पी के, ठीक है, ये दोनों चीज़ हमें बताना है, ठीक है, बराबर में 90 डिग्री, ठीक, ये चीज़ बताना है। और हाँ, अगर यहाँ पर ये 90 डिग्री का बन रहा है तो यहाँ भी 90 डिग्री का बनेगा, यहाँ भी 90 डिग्री का बनेगा, ठीक है। तो चलिए, ये तो बेसिक चीज़ें थी। अब इसके बाद से चलते हैं प्रमाण की तरफ। तो प्रमाण, अब इसके बाद से देखिए, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले देखेंगे कि इसमें कौन-कौन सर्वांगसम हो रहा है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले इस वाले भुजा में चेक करेंगे, ठीक। देखिए आप जो मन करे वो ले सकते हैं, लेकिन इसमें देखिए अगर आप ये वाला त्रिभुज और इधर का ये वाला त्रिभुज, इन दोनों को अगर आप लेते हैं तो इसमें आपको क्या मिल जाएगा, इसमें ये वाला पता है कि ये और ये आपस में बराबर है, ठीक है, और एक मिल जाएगा कि ये दोनों क्या है आपस में, ये जो P और C जो रेखा है ये वाला क्या है आपस में, इन दोनों में कॉमन है, कॉमन रेखा है, ठीक है। तो दो चीज़ मिल जाएगा, लेकिन हमें तीसरा चीज़ नहीं मिलेगा कि ये कोण जो है, क्या कोण आपस में ये वाला कोण इसके बराबर है, ये भी हमें नहीं पता है, ठीक है। इसलिए हम क्या करेंगे कि हम इस वाले त्रिभुज को लेंगे, ठीक है, और इधर का ये वाला त्रिभुज पूरा, ये जो बड़ा बड़ा त्रिभुज है ये वाला लेंगे। तो लिखेंगे कि त्रिभुज पी ए क्यू में, ठीक है, या फिर पी क्यू ए में, जैसे मन वैसे लिख सकते हैं, पी ए क्यू तथा त्रिभुज पी बी क्यू में, पी बी क्यू में, ठीक है। अब इसमें देखिए क्या क्या मिल रहा है। तो इस वाले त्रिभुज में ये वाला भुजा इसके बराबर है, मतलब कि ए पी बराबर पी बी है, ठीक है, ये दिया है तो लिख देंगे कि दिया है, ठीक है। अब इधर आएंगे तो ए क्यू बी क्यू के बराबर है, ए क्यू बराबर बी क्यू है, ये भी दिया है तो लिख देंगे कि दिया है, ठीक। अब तीसरा चीज़ हमें क्या मिल जा रहा है कि इन दोनों त्रिभुजों में ये वाला त्रिभुज और इस वाले त्रिभुज में ये जो पी क्यू ये पूरा है, ये वाला पी क्यू, ठीक है, ये क्या है, दोनों में ज़रूरत पड़े। जैसे कि मान लीजिए इस वाले जब त्रिभुज को आप बनाएंगे तो पी क्यू आपको लेना पड़ेगा, इस वाले त्रिभुज को भी बनाएंगे तो भी आपको ये पी क्यू आपको लेना पड़ेगा, मतलब कि पी क्यू भुजा क्या है, दोनों में कॉमन है। तो लिख देंगे कि पी क्यू बराबर पी क्यू क्या है, कॉमन है, इसी के हिंदी में कहते हैं उभयनिष्ठ, उभयनिष्ठ, सिंपल, ठीक है। अब आपको पता होगा कि किसी भी दो त्रिभुज में अगर तीनों संगत भुजा आपस में अगर बराबर मिल जाता है तो ये वो दोनों त्रिभुज क्या होता है, आपस में सर्वांगसम होता है। तो इस त्रिभुज में तीनों क्या संगत भुजा मिल चुका है, तो हम कहेंगे कि तब त्रिभुज पी ए क्यू, ठीक है, पी ए क्यू ये वाला त्रिभुज पी ए क्यू सर्वांगसम होगा त्रिभुज पी बी क्यू के, ठीक है, इस वाले त्रिभुज के पी बी क्यू के, ठीक है। कैसे, तीनों संगत भुजा आपस में बराबर मिला है, तो पर में आपको पता ही होगा तीनों भुजा मतलब कि यस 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 सर्वांग समता से, सर्वांग समता से, ठीक है, ये आपका क्लियर हो गया। तो पहला चीज़ आपको मिला। अब देखिए इसके ये सर्वांगसम है तो हम कह सकते हैं ना कि इसमें होता क्या है कि जब दो ती-, दो, दो त्रिभुज आपस में सर्वांगसम होता है तो उसके संगत जो भुजा होते हैं ये तो बराबर ही होते हैं, ठीक है, उसके साथ ही साथ संगत कोण, अब जैसे इस वाले त्रिभुज का ये वाला कोण इसके बराबर, ये चीज़ हमें मालूम चल गया। इधर आपका ये वाला इसके बराबर हो जाएगा, इधर ये पूरा आपका इसके बराबर हो जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ें मिल गई। अब हम क्या कर सकते हैं, अब ये वाला त्रिभुज ले लेंगे, ठीक है, ये दोनों त्रिभुज, तो इसमें देखिए आप, तो हम कह सकते हैं कि इसलिए कोण A P C, A P C बराबर होगा कोण बी पी सी के, बी पी सी के, ठीक है। तो यहाँ पर लिख देंगे कैसे बराबर हुआ, तो हम, हम इसमें देखिए आप या तो पूरा लिखिए कि सर्वांगसम त्रिभुज के संगत कोण आपस में बराबर होते हैं, ठीक है, ये चीज़ लिखिए, या फिर आप शॉर्टकट में लिखिए सी पी सी टी, ठीक है, उसी चीज़ को शॉर्टकट में सी पी सी टी भी कहते हैं, ठीक। तो ये चीज़ क्लियर हो गया। अब इसके बाद से देखिए इस को मान लीजिए समीकरण एक मान लीजिए, ठीक है, आगे इसका जरूरत पड़ेगा। अब इसके बाद इस त्रिभुज को और इस त्रिभुज को लेते हैं, तो लिखेंगे त्रिभुज पी ए सी में पी ए सी तथा त्रिभुज पी बी सी में, पी बी सी में ठीक है। अब देखिए ये वाला भुजा इसके बराबर है, ये तो हमें पता है, तो लिख देंगे कि ए पी बराबर पी बी दिया है, दिया है, ठीक है। और उसके बाद से इन जब इस वाले त्रिभुज को हम बनाएंगे तो ये पी सी ये वाला भुजा हमें लेना पड़ेगा। जब इस वाले त्रिभुज को बनाएंगे तो भी हमें पी सी ये वाला भुजा लेना पड़ेगा, ठीक है, मतलब दोनों में कॉमन है, तो लिख देंगे कि पी सी बराबर पी सी, ठीक है, उभयनिष्ठ, उभयनिष्ठ, ठीक है। अब इसके बाद से देखिए हमने अभी आपको सिद्ध किया है क्या कि ये कोण इसके बराबर है, ठीक है, यहाँ से तो लिख देंगे कि कोण जो ए पी सी है वो बराबर है कोण बी पी सी के, बी पी सी के, ठीक है। कैसे, समीकरण एक से यहाँ पर हम तो लिख देंगे समीकरण एक से, ठीक। अब इसमें भी दो संगत भुजा और एक संगत कोण बराबर है, तो हम इसको कह सकते हैं कि तब त्रिभुज पी ए सी सर्वांगसम होगा त्रिभुज पी बी सी के। कैसे, दो संगत कोण मतलब कि यस एक कोण, दो संगत भुजा और एक संगत कोण, तो यस ए यस सर्वांग समता से, ठीक है, सिंपल आपका ये भी आ गया। अब देखिए ये जब दोनों बराबर हुआ है मतलब कि सर्वांगसम हुआ है, तो देखिए फ़ायदा क्या क्या हुआ है इसमें, हमें देखिए क्या मिल जाएगा, ये त्रिभुज इसके सर्वांगसम है, ठीक है। तो हमने आपको क्या बताया था कि सर्वांगसम त्रिभुज के संगत भुजा और संगत कोण आपस में बराबर होते हैं, तो इसका संगत भुजा ये हुआ, ठीक है। उसी तरीके से इसका ये वाला जो संगत है ये तो मान लीजिए पी सी ही रह जाएगा, उसी तरीके से इसका ये जो ए सी भुजा है ये बी सी के संगत है, ठीक है, तो इसलिए ए सी बी सी के बराबर हो जाएगा, ठीक है। तो हमें दो चीज़ बताना था ना, तो देखिए एक चीज़ तो आ चुका है, ठीक है। तो लिख देंगे कि तब ए सी बराबर होगा बी सी के, कैसे रीजन देना पड़ेगा, सी पी सी टी, ठीक है, या फिर लिखिए सर्वांगसम त्रिभुज के संगत भुजा, ये लिखिए, या फिर सी पी सी टी लिखिए, ये चीज़ भी क्लियर हो गया। अब इसके बाद से देखिए एक तो आया, अब यहाँ पर हमने आपको क्या बताया था कि सर्वांगसम त्रिभुज के संगत भुजा और संगत कोण आपस में बराबर होते हैं, मतलब कि अभी इसका संगत कोण ये होगा, इसका संगत कोण ये होगा, उसी तरीके से इसका संगत कोण ये इधर वाला होगा, ठीक है। तो हमें नहीं पता है कि ये नब्बे डिग्री का है या फिर नहीं है, ठीक है। लेकिन देखिए एक चीज़ तो पता होगा, इस तरीके से कोई अगर रेखा खींच दिया जाए, ठीक है, और इस पर अगर मान लीजिए ऐसे भी अगर एक रेखा खींच दिया जाए तो आपको पता है कि ये टोटल ये टोटल कोण कितने डिग्री का होता है, 180 डिग्री का होता है, ठीक है। अब ये कितने डिग्री का है हमें नहीं पता है, ये कितने डिग्री का हमें नहीं पता है, ठीक है, लेकिन ये तो पता है ना कि ये पूरा 180 डिग्री का होता है। अब आइए यहाँ पे ये आपका एक रेखा खींचा हुआ है, ठीक है। अब ये अगर पूरा लिया जाए तो 180 डिग्री का होगा ना, ठीक। अब हमें पता है कि ये वाला कोण इस कोण के बराबर है, ये चीज़ तो पता है। अब देखिए इसी को कैसे लिखेंगे यहाँ पर कि कोण ए सी पी, ए सी पी बराबर होगा कोण बी सी पी के, ठीक है, बी सी पी के, ठीक। ये वाला हमने कहाँ पर ये चीज़ सिद्ध किया है, यहीं पर हमने बताया था ना, ये वाला ये चीज़ है जो कि हमने आपको ऑलरेडी बता दी, ठीक है। आप चाहें तो इसको समीकरण दो मान सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर लिख दीजिए कि समीकरण दो से, ठीक। तो अब यहाँ पर हम क्या करेंगे कि इस वाले कोण को और इस वाले कोण को दोनों को जोड़ के लिख देंगे, ठीक है। तो इसको कैसे लिखेंगे कि ए सी पी कोण ए सी पी प्लस कोण B C P, B C P बराबर 180 डिग्री होता है, ये चीज़ हमें पता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर हमने अभी ज्ञात किया है कि A C P B C P के बराबर है, ठीक है। मतलब कि इसके स्थान पर हम ए सी भी पुट कर सकते हैं और ए सी पी के जहाँ पर हो वहाँ पर हम बी सी भी पुट कर सकते हैं, तो यहीं पर हम कर देंगे, ठीक है। तो कोण ए सी पी प्लस में इसके स्थान पर क्या ये वाला पुट कर देंगे कोण ए सी पी, क्योंकि दोनों जब बराबर ही हैं आपस में तो किसी को भी हम रख सकते हैं 180 डिग्री, ठीक है। अब ये दोनों एक ए सी पी और एक ए सी पी हो जाएगा दो कोण ए सी पी बराबर में 180 डिग्री, ठीक है। इसको हम इधर भेज देंगे तो कोण ए सी पी बराबर में 180 बटे में दो, ठीक। अब इसको जब काटेंगे तो कोण ए सी पी बराबर में हो जाएगा 90 डिग्री, ठीक है। ए सी पी आपका 90 डिग्री आ चुका है, मतलब ये हुआ ए सी पी, ये वाला कोण हमारा 90 डिग्री आ गया, ठीक है। ये वाला कोण के बराबर इधर वाला कोण है, ये भी 90 डिग्री आ गया, ये भी 90 डिग्री आ गया, ठीक है। तब हम लिख देंगे कि अतः पी क्यू ए बी का लंब समद्विभाजक है, सिंपल आपका आंसर हो गया। अगला देखिए, अब देखिए आठवां जो प्रश्न है ये बिल्कुल आसान है, ठीक है। इसमें क्या कर रहा है कि बिंदु ए पर प्रतिच्छेद करने वाली दो रेखाएं एल और एम से समदूरस्थ बिंदु पी है, ठीक है। देखिए ये ए बिंदु है, इसको क्या करें, प्रतिच्छेद मतलब काट रही है। ये देखिए एल रेखा और ये एम रेखा, ये दोनों काट रही हैं, ठीक है। ये वाले इसके कोण ए को। उसके बाद से कह रहे हैं कि एल एम से समदूरस्थ बिंदु पी है, ठीक है। ये वाला जो बिंदु पी है, ठीक, यहाँ से यहाँ से लेकर के यहाँ तक की जो रेखा है इससे बराबर है, ठीक है, क्योंकि ये वाला सी जो है ये रेखा बिंदु पी के पास जा रही है और ये रेखा बिंदु पी के पास जा रही है, ठीक है। तो ये वाला इसके बराबर है, ठीक है। आपके बुक में भी इस तरीके से ये बना हुआ है, ठीक है, इस तरीके से बना हुआ समझिए कि ये इसके बराबर है, ठीक है, बराबर है। दर्शाइए कि रेखा ए पी दोनों रेखाओं के बीच के कोण को समद्विभाजित करता है, ठीक है। तो हमें बताना है कि ये वाला जो ए पी है, ठीक है, ए पी है, इसको एकदम से दो बराबर भागों में बांट रहा है, ठीक है। कोण ए को ए पी रेखा एकदम से बीचों बीच बांट रहा है, ये चीज़ हमें बताना है, ठीक है। तो सिंपल है, देखिए तो सबसे पहला हमें दिया है और इसमें क्या दिया है, यहाँ पर देख दिख रहा है ना कि ये आपका क्या है, इस तरीके का बना है, मतलब नब्बे डिग्री का है, ये भी नब्बे डिग्री का है। कोण बी और कोण सी, कोण बी बराबर है कोण सी, ठीक है, कितना नब्बे डिग्री, ठीक, तथा बी पी पी सी के बराबर है, बी पी बराबर पी सी है, ठीक है। ज्ञात करना है, ज्ञात करना है, क्या ज्ञात करना है कि ये जो कोण इधर वाला कोण है इस कोण के बराबर है, मतलब कि बी ए पी ये कोण पी ए सी के बराबर है, बी ए पी बराबर है कोण पी ए सी के, ठीक है। अब प्रमाण पर आते हैं, तो प्रमाण में देखिए अब इसको क्या करेंगे, ये वाला इस कोण के बराबर है तो लिख देंगे कोण बी बराबर कोण सी बराबर नब्बे डिग्री दिया है, तो लिख देंगे कि दिया है, ठीक है। उसके बाद से ये भुजा इसके बराबर है तो लिख देंगे कि सॉरी भुजा ना बी पी पी सी के बराबर है, तो बी पी बराबर पी सी है, ठीक है। तो ये भी दिया है तो लिख देंगे कि दिया है, ठीक। अब इसके बाद से देखिए इस वाले त्रिभुज को बनाने में ये ए पी की ज़रूरत पड़ रही है, ठीक है। फिर इस वाले त्रिभुज को बनाने में ए पी की ज़रूरत पड़ रही है, ठीक है। तो हम लिख देंगे कि ए पी जो भुजा है दोनों में कॉमन है, ए पी बराबर ए पी उभयनिष्ठ है, उभयनिष्ठ, ठीक है, उभयनिष्ठ है। अब यहाँ पर देखिए हमें क्या मिल चुका है, दो संगत भुजा और एक संगत कोण आपस में बराबर मिल चुका है, तो हम कहेंगे इसलिए त्रिभुज B A P, B A P सर्वांगसम है त्रिभुज पी ए सी के, पी ए सी के। कैसे, दो संगत भुजा और एक संगत कोण, तो एस ए एस सर्वांग क्षमता से, सर्वांग क्षमता से, ठीक है, ये चीज़ हो गया। अब इसके बाद से अब इतना अगर आप कर देते हैं तो बस आपका आंसर आ गया, ठीक है। हमने आपको बताया था कि सर्वांगसम त्रिभुजों के संगत भुजा और संगत कोण आपस में बराबर होते हैं। जैसे कि ये कोण इसके संगत है, ये वाला कोण इसके संगत है, उसी तरीके से ये वाला कोण इसके संगत है, ठीक है। तो लिख देंगे कि तब कोण बी ए पी बराबर होगा, मतलब कि बी ए पी ये वाला कोण पी ए सी मतलब इसके बराबर है, कोण पी ए सी के, ठीक है। रीजन दे देंगे कैसे, तो लिखिए सर्वांग, सर्वांगसम त्रिभुज के संगत कोण या फिर C P C T, simple आपका आंसर हो गया, ठीक है। दो ही उदाहरण था जो कि हमने आपको ईजिली बता दिया है, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जिसमें हम लोग प्रश्नावली को हल करेंगे।